हेलो दोस्तों, welcome to GearFliQ और ये है Mahindra Zeo, जो एक इलेक्ट्रिक मिनी पिकअप ट्रक है। और देखने से आपको ये ऑफकोर्स jeeto जैसी लगेगी, लेकिन ये jeeto के प्लेटफॉर्म पे नहीं बनी है, ये ऑल न्यू EV प्लेटफॉर्म पे बनी हुई है। jeeto का लुक इसे इसलिए दिया गया है क्योंकि ऑफकोर्स आप में से कई लोगों को jeeto पसंद है, तो उस तरह का लुक दिया गया है। But this is the Zeo. और इसकी क्या खास बातें हैं, चलिए क्विकली मैं आपको इस वॉक अराउंड वीडियो में बता देता हूँ। इसकी जो प्राइस है ये शुरू होती है 7.5 लैक्स एक्स शोरूम। और या देख उसका लुक देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ चेंजेस किए गए हैं, ब्लू कलर का इंक्लूजन किया गया है यहाँ पे थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाने के लिए, और ये बताने के लिए कि ये एक EV है, एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है। अब इसमें जो आपको सबसे बड़ा क्वेश्चन होगा कि इसका रेंज क्या है, तो आपको जो रेंज मिलता है इसमें ये मिलता है 160 किलोमीटर्स का ऑन अ फुल चार्ज। ये रियल टाइम जो रेंज आपको मिलेगा वो ये है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा ग्राफिक्स थोड़े से जैजी कर दिए गए हैं, व्हील कवर्स भी आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। ऑफ कोर्स जो इसका होल्ड एरिया है ये काफ़ी बड़ा है। और यहाँ पे अगर हम अंदर देखें तो यहाँ पे कुछ एडिशंस किए गए हैं इसमें। ये इस तरह का इसका कैबिन है। और यहाँ पे there are a few things जो ऐड कर दिए गए हैं। एक मॉनिटरिंग सिस्टम ड्राइवर के लिए होगा कि अगर ड्राइवर ने अगर सीट बेल्ट पहना है और वो थक गया है, फटीग में है, तो वो वार्न करेगा, ये गाड़ी उसे वार्न करेगी और इससे सेफ्टी भी बढ़ जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी यू एस बी का पोर्ट भी दिया गया है इसके डैशबोर्ड पे, जो काफ़ी हेल्पफुल है फास्ट चार्जिंग के लिए, आपके मोबाइल के लिए। यहाँ पे गियर सेलेक्टर नॉब दिया हुआ है, स्टीयरिंग बेसिक सा है, और यहाँ पे एक डिजिटल कंसोल दिया गया है। डिजिटल आप देख सकते हैं कि ये इसका आईपी है जो फुल्ली डिजिटल है। इसके अलावा इसमें ए डैश भी आता है और ए डैश में आपको फ्रंट कोलिजन वार्निंग और उसके साथ साथ और भी कई सारे जो फीचर्स है वो आपको मिल जाते हैं। अब एक बात और है कि यहाँ पे जो बैटरी है इसका, जो बैटरी में इसमें आपको लिक्विड कूलिंग मिलती है, तो चार्ज करते टाइम या चार्ज करते समय जो ओवर हीटिंग होती है वो नहीं होती है इससे, और इस वजह से आपको रेंज भी अच्छा मिलता है, बैटरी की लाइफ भी अच्छी मिलती है। और इसमें फास्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन है। अगर आप इसे फास्ट चार्ज करना चाहें तो एक घंटे में आप इतना चार्ज कर सकते हैं कि आपको 100 किलोमीटर्स का रेंज आपको मिल जाएगा एक घंटे के फास्ट चार्ज में। तो अगर आप 200 किलोमीटर दिन में चलाते हैं तो ये आसानी से पॉसिबल है। एक आपको ब्रेक लेना पड़ेगा चार्जिंग के लिए और अप टू 200 किलोमीटर्स आप आराम से चला सकते हैं। और लिक्विड कूलिंग का ये एक फ़ायदा है कि एक्सट्रीम हीट कंडीशंस होंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बैटरी आपकी डाउन नहीं होगी और एक टेम्परेचर भी बैटरी का जो है ये मेंटेन रहता है। अब इसमें बाकी ईवीज़ की तरह रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी है और इसके अलावा इसमें एक क्रीप फंक्शन दिया गया है कि अप टू 8 किलोमीटर्स की स्पीड पे आप अगर चलाएं तो आपको थ्रॉटल देने की ज़रूरत नहीं, एक्सीलेटर देने की ज़रूरत नहीं, अपने आप ये आगे बढ़ती है। तो ये भी एक बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। अगर आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चला रहे हैं फुल लोड के साथ तो आपको एक्सीलेटर पे बहुत ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। 8 किलोमीटर की स्पीड तक ये अपने आप ये गाड़ी चलती है, आपको सिर्फ ब्रेक पे थोड़ा नियंत्रण रखना पड़ेगा। अब इसकी जो पेलोड कैपेसिटी है ये 765 केजीज़ की है, यानी सात सौ पैंसठ किलो का पेलोड ये उठा सकती है आराम से। अब ये दो बॉडी स्टाइल्स में आती है, ये एक ओपन पिकअप आप देख रहे हैं और ये जो है यहाँ पे आपको क्लोज बॉडी भी मिलेगी और ये आपको बाहर से फिट करने की ज़रूरत नहीं है, ये कंपनी से ही आपको इस तरह का जो फिटमेंट है वो आपको मिलेगा। और यहाँ पे भी आपको ऑफकोर्स जो स्पेस है ये काफ़ी अच्छा मिलता है। तो इलेक्ट्रिक में आपको इतना सारा स्पेस मिल रहा है, 765 केजीज़ का पेलोड मिल रहा है, ये एक अच्छी बात है। प्लस जैसे मैंने आपको बताया कि आप एक दिन में बिना किसी प्रॉब्लम के 200 किलोमीटर चला सकते हैं, क्योंकि इसमें फास्ट चार्जिंग भी आता है। और इन दोनों बॉडी स्टाइल्स में आपको तीस हज़ार का फ़र्क पड़ेगा, यानी कि अगर आप ये फुल बॉडी वाली लेते हैं तो आपको थर्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा भरना पड़ेगा सिर्फ। अब जियो जो है दो वेरिएंट्स में आती है, यानी दो बैटरी पैक्स आते हैं, 18.4 किलोवाट आवर और 21.3 किलोवाट आवर। तो ये थी कुछ बातें Mahindra Zeo के बारे में। अब लास्ट माइल मोबिलिटी को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करके आप काफ़ी बचत कर सकते हैं। इसका रेंज भी अच्छा है, इसका जो पेलोड कैपेसिटी है ये भी काफ़ी अच्छी है। तो आप हमें कमेंट से बताइए कि क्या आप Mahindra Zeo खरीदना चाहेंगे या नहीं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, GearFliQ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे चला के भी हम बताएंगे कि एक्चुअली ये चलने में कैसी है, ये लोड उठाने में कैसी है और आपको रेंज कितना मिल सकता है, ये सारी बातें हम बताएंगे इसको चलाने के बाद। तब तक के लिए गुड बाय और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।